जब लोग रोजमर्रा की भाषा में परिमाप या perimeter शब्द का प्रयोग करते हैं तो वे वास्तव में उस समय किसी क्षेत्र की सीमा या बाउंड्री के बारे में बात कर रहे होते हैं। और जब हम गणित में इस बारे में बात करते हैं तो हम संबंधित विषय पर ही बात कर रहे होते हैं। लेकिन हम केवल बाउंड्री के बारे में बात नहीं कर रहे होते, हम वास्तव में बाउंड्री की लंबाई के बारे में बात कर रहे होते हैं या किसी बाउंड्री के चारों ओर की लंबाई के बारे में बात कर रहे होते हैं। तो सबसे पहले इस त्रिभुज यानी कि ट्रायंगल पर नजर डाल लेते हैं। इसकी तीन भुजाएं हैं, इसलिए ये एक त्रिभुज है और इसका परिमाप यानी कि perimeter क्या होगा? इसकी तीनों भुजाओं की लंबाई समान है, इसलिए इसका परिमाप है चार जमा चार जमा चार। और मान लीजिए इसकी लंबाइयों की इकाई यानी कि यूनिट सेंटीमीटर है, इसलिए इसका परिमाप चार सेंटीमीटर जमा चार सेंटीमीटर जमा चार सेंटीमीटर बराबर बारह सेंटीमीटर है। अब मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को पॉज करके इन तीन आकृतियों का परिमाप यानी कि perimeter पता करें। हमें केवल इनकी भुजाओं की लंबाइयां जोड़नी है। मान लीजिए इस आकृति की लंबाई मीटर में दी गई है। ये एक आयत यानी कि रेक्टेंगल है। इसकी दो भुजाओं की लंबाई तीन मीटर है और अन्य दो भुजाओं की लंबाई पांच मीटर है। तो इस आयत का परिमाप क्या होगा? इस आयत के चारों ओर की भुजाओं की दूरी क्या है? इसका परिमाप है तीन जमा पांच जमा तीन जमा पांच। तीन जमा तीन हुए छह और पांच जमा पांच हुए दस और छह जमा दस हुए सोलह और भुजाओं की इकाई मीटर है, इसलिए इस आयत का परिमाप सोलह मीटर है। इस पंचभुज यानी कि पेंटागन का परिमाप क्या है? इसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई दो है और हम मान लेते हैं कि यहां पर सभी लंबाइयां सेंटीमीटर में दी गई हैं। ये दो सेंटीमीटर है, ये दो सेंटीमीटर है और ये भी दो सेंटीमीटर है। तो सेंटीमीटर में इस पंचभुज यानी कि पेंटागन का परिमाप क्या होगा? इसका परिमाप है दो जमा दो जमा दो जमा दो जमा दो सेंटीमीटर। इसकी कुल एक, दो, तीन, चार, पांच भुजाएं हैं और प्रत्येक भुजा की लंबाई दो सेंटीमीटर है। इसलिए इसका परिमाप पता करने के लिए हम पांच बार दो को जोड़ेंगे या फिर हम पांच को दो से गुणा भी कर सकते हैं। और इस पंचभुज का परिमाप है दस सेंटीमीटर।
अगली आकृति एक विषम बहुभुज यानी कि इरेगुलर पॉलीगॉन है। तो आप इसका परिमाप यानी कि perimeter कैसे पता करेंगे? इसके लिए आपको केवल इसकी सभी भुजाओं की लंबाई जोड़नी है। मान लीजिए इसकी सभी लंबाइयां मीटर में दी गई हैं, तो इसका परिमाप है एक जमा चार जमा दो जमा दो जमा चार जमा छह। तो इसे हल करने पर क्या आता है? एक जमा चार हुए पांच, पांच जमा दो हुए सात, सात जमा दो हुए नौ, नौ जमा चार हुए तेरह और तेरह जमा छह हुए उन्नीस। तो इस आकृति का परिमाप यानी कि perimeter है उन्नीस मीटर।